तो बात कुछ ऐसी है कि दुनिया कैसी कैसी है कभी ऐसी है तो कभी वैसी है यहां पलभर में बात पलट जाती है और पलट कर एक और ऐसी बात बन जाती है जूट का सच और सच का जूट बन जाता है और पलबर के लिए मानो तो जैसे वो अपना सा लगने लग जाता है कभी अपना अपना तो कभी पराया सा बन जाता है रात में दिन तो कभी दिन को रात बतलाया जाता है दिन में तारे दिखा कर उसे सपना सा बताया जाता है कभी दिन में चान तो कभी सूरज दिखा कर अर्थ रिवॉल्यूशन बताया जाता है और फिर हमारे मन में एक प्रश्ण सा उठ जाता है पर फिर भी ये मन कभी उसे पूछी नहीं पाता है चली प्रशन प्रशन का क्या है कवीता आगे बढ़ाते हैं चान पर पहुँच कर भी मनुश्य ये पता नहीं लगा पाया है कि चान चान क्यूं और सूरच सूरच क्यूं बतलाया जाता है और अंत्वे में कहना चाहूंगी कि परिवर्तन की चाह सभी को तरक्की सभी इसलिए कर रहे हैं तरक्की से सब बढ़ तो रहे हैं पर आगे कभी नहीं बढ़ रहे हैं तो जिस दिन आगे बढ़ जाएंगे परिवर्तन भी हो जाएगा अब परिवर्तन क्या है वो भी जान लेते हैं तो परिवर्तन है उस चड़िया का नाम, जिसे करते हैं सब बदनाम, परिवर्तन तो गांधी ने भी किया और मायावती ने भी किया, कोई देश को अजाद करा गया, तो कोई नईनियम कानून बना गया, कोई देश को अजाद करा गया, तो कोई नईनियम कानून बना गया, पर परिवर्तन तो आया नहीं, या आया, तो जो आया वो बहरी था, अब अंदर बदलाव लाना है, अपनी अपनी सोच बदल कर सुरक्षित देश बनाना है, सुरक्षित देश बनाना है, सुरक्षित